इस वीडियो में हम class 7 radiance part 2 का इंग्लिश बुक का हम चैप्टर जो है फर्स्ट चैप्टर जानेंगे, इसका हिंदी अर्थ आपको बताएंगे। तो आप हमारे साथ लास्ट तक बने रहिए। फर्स्ट चैप्टर है sympathy. Sympathy मीन्स होता है सहानुभूति। आपको पूरा हिंदी अर्थ समझाएंगे ताकि आप किसी को भी आसानी से समझा सको। वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको एक एक वीडियो आपको मिल पाए। देखिए, sympathy मीन्स होता है सहानुभूति, ध्यान से समझिएगा। The teacher will read out the following text to the students and ask the questions that follow. बोला शिक्षक नीचे दिए गए जो टेक्स्ट हैं, जो वर्ड हैं, जो शब्द हैं, उसको बच्चों से मतलब बच्चों को बताइए, समझाइए और उससे नीचे दिए गए प्रश्नों को पूछिए। चलिए समझते हैं। A thirsty old man is sitting beside the road. A thirsty old man, एक प्यासा बूढ़ा व्यक्ति सड़क के किनारे बैठा हुआ था। प्यासा बूढ़ा व्यक्ति सड़क के किनारे क्या था? बैठा हुआ था। आगे देखिए, बहुत अच्छा स्टोरी है। He says water water water. वह करहा रहा था, बोल रहा था पानी पानी पानी। Suraj and Ravi are friends. Suraj और रवि दोस्त हैं। दोनों क्या हैं? दोस्त हैं। They hear the old man's cry. बूढ़े आदमी की चिल्लाहट को, कर्राहट को वे क्या हुए? सुने। Suraj ignores it but Ravi stops near the old man. Suraj इसे क्या करता है? इग्नोर कर देता है, इस बात को अनसुना कर देता है, परंतु रवि जो है उस बूढ़े व्यक्ति के पास रुकता है। He takes out his water bottle. वह अपना पानी का बोतल जो होता है उसको बाहर निकालता है। He gives the bottle to the thirsty man. उस प्यासे व्यक्ति को वह अपना पानी का बोतल देता है। The man takes the bottle and drinks water. आदमी पानी का बोतल लेता है और पानी पीता है। He thanks Ravi, और उसने रवि का वह धन्यवाद करते हैं। ये आपका स्टोरी था। क्वेश्चन पूछ रहा why does Ravi stop near the thirsty man. प्यासे व्यक्ति के पास रवि क्यों ठहरा, क्यों रुका? Why does the man thank Ravi. आदमी ने रवि को धन्यवाद क्यों किया? Do you ever feel sorry for a person in grief. क्या आप कभी किसी व्यक्ति को दुख में देखकर खुद दुख महसूस करते हो? तो ये प्रश्न का जवाब आप बच्चों से पूछिए या आप खुद आपको ये जवाब देना है। चलिए अब आते हैं मेन पोएम में। पोएम यहाँ पर क्या कह रहा है, तब तक आप लाइक कर दीजिए। देखिए पोएम ध्यान से समझिएगा, इसमें वर्ड थोड़ा सा डिफिकल्ट है तो उसका प्रोनाउंसिएशन भी समझिएगा। Sympathy मीन्स होता है सहानुभूति। I lay in sorrow, sorrow means दुख या कष्ट। मैं दुख में पड़ा था। डीप डिस्ट्रेस्ड, गहरे दुख में पड़ा था। डीप मीन्स गहरे। My grief a proud man heard, मेरा कष्ट एक घमंडी आदमी ने सुना। His looks were cold, देखने में एकदम शांत स्वभाव का था। He gave me gold, उसने मुझे सोना दिया। But not a kindly word, परंतु एक भी दयालुता का शब्द नहीं कहा।
My sorrow passed, मेरा दुख गुजर गया, बीत गया, खत्म हो गया। I paid him back the gold he gave to me, मैंने उसे वापस दे दिया जो सोना उसने मुझे दिया था। Then stood erect and spake my thanks and blessed his charity, और वह सीधा तनकर खड़ा हो गया और मुझे धन्यवाद किया और मैं भी उसे उसके दान के लिए उसे आशीर्वाद दिया। ठीक है, आगे आप समझिए, एक एक स्टेप आपको समझा रहे हैं। देखिए आगे जो है, I lay in want in grief and pain, आप कभी फिर से बीमार पड़ गए। मैं मतलब बीमार कष्ट से पड़ा था, मुझे ज़रूरत थी किसी चीज़ की। A poor man passed my way, एक गरीब व्यक्ति मेरे उसी जहाँ पर मैं पड़ा हुआ था उसी से होकर गुजर रहा था। He bound my head, उसने मेरे सिर को बांधा। He gave me bread, उसने मुझे खाने को रोटी दिया। He watched me a night and day, वह मुझे रात दिन देखभाल किया। How shall I pay him back again for all he did to me, अब कभी कहते हैं कि अब कैसे मैं उसे चुकाऊं जो उसने मेरे लिए किया, अब मैं कैसे उसे चुकाऊं जो उसने मेरे लिए किया। ओह, गोल्ड is great, अरे सोना महान है, but greater far is heavenly sympathy, परंतु उससे भी महान है सहानुभूति, उससे भी क्या महान है, सुखद सहानुभूति। आपको अगर कोई कुछ देता है तो आप उसको रिटर्न कर सकते हो बाद में, लेकिन आपकी मदद कोई करता है, आपकी हेल्प करता है, सहानुभूति इसी को कहते हैं, तो बताइए आप उसे कैसे वापस कर सकते हो। तो इस वीडियो में हमने इस पूरे जो चैप्टर है sympathy, इसका हिंदी अर्थ आपको बताया। अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, जुड़ जाइए, क्योंकि एक एक चैप्टर आने वाला है और 5 से लेकर 10 तक सारा क्लास का इंग्लिश आएगा और मैथ बुक का आएगा। Thank you.